ओम शांति, आप सबका स्वागत है। आज मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ कल के वरदान की 22 अगस्त के वरदान की, क्योंकि मैं ट्रेन में हूँ, ट्रैवल कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी ट्राई करेंगे कि ये वरदान आप तक पहुँच जाए राइट टाइम पर। यूट्यूब पे तो मैं डाल दूंगा इसका प्रीमियर, लेकिन जो व्हाट्सएप के जो मेरे लिसनर्स हैं आप सब, आपके पास ये पहुँच जाए। अगर इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होगा, छोटी सी फाइल है, ऑडियो फाइल, आप तक हो सकता पहुँच भी जाए। यही दुआ करेंगे आप तक पहुँच जाए कल के दिन। तो परमपिता परमात्मा चाहते कि हम हम एवर रेडी हों आज के वरदान में, हर सिचुएशन में हम एवर रेडी हों और हम सही तरीके से हर सिचुएशन को पार करें। तो देखें परमात्मा आज के वरदान में कहते क्या हैं, मतलब कि 22 अगस्त के वरदान में कहते क्या हैं। एवररेडी बन, हर परीक्षा में रूहानी मौज का अनुभव करने वाले, रूहानी मौज की जो परीक्षा है ना, इसको पास करके मैं और एक्सपीरियंस बन जाऊंगा, और ही अच्छा बन जाऊंगा, और ही वाइज बन जाऊंगा, और ही मैच्योर बन जाऊंगा। ये एक तरीका है सोचने का। या तो फिर बैठ करके ये परीक्षा क्यों आई, मेरे साथ ही क्यों होता है, मैं क्या करूं जीवन में, कहाँ बढ़ूँ, कहाँ जाऊँ मैं, मेरा ही सब कुछ जा रहा है, मेरा धन जा रहा है, मेरा समय जा रहा है, मेरे सब कुछ ही ख़त्म हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, अब मैं क्या करूँ। परमात्मा कहते हैं तुम एक बेअंत आत्मा हो। फिजिकल चीज़ें जो साथ में आजू बाजू हैं वो तुम्हारी चेंज हो जाएंगी अगर तुम अपने बेअंत स्थिति में रहो, बेहद की स्थिति में रहो, अनंत स्थिति में रहो। तो मैं आत्मा और आप आत्मा अनंत आत्माएं हैं। अगर हम डिटैच हो जाएं अपनी प्रॉब्लम से, जो कि हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी से, कैसे आप अपनी प्रॉब्लम से डिटैच होकर के शक्तिशाली समझ करके, अपने आप को स्पेशल समझ करके, ऊंचा समझ करके आप कैसे अपनी प्रॉब्लम्स को फेस कर सकते हैं, हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें, आप भी सीख सकते हैं। और मौज में कैसे रहना है, प्रॉब्लम्स हैं लेकिन फिर भी मौज में हो, आप हैप्पी हो, अंदर से आपको कोई चीज़ हिला रही नहीं कि, और आपकी ये happiness की जो वाइब्रेशंस है ना, ये जो खुशी की जो वाइब्रेशंस है, यही आपकी सारी प्रॉब्लम्स को ठीक कर देती हैं। ये सीक्रेट है। तो परमात्मा कहते हैं एवररेडी बन, हर परीक्षा में रूहानी मौज का अनुभव करने वाले विशेष आत्मा भव। विशेष आत्मा, संगम युग रूहानी मौज में रहने का युग है। ये संगम युग चल रहा है, कलयुग नहीं चल रहा। बहुतों के लिए संगम है और कईयों के लिए कलयुग है, मतलब कि बहुत जो है वो थोड़े हैं और कई जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो बहुत कम लोगों के लिए संगम युग है। संगम युग रूहानी मौजों में रहने का युग है, इसलिए सदा मौज में रहो, कभी भी मूंझो नहीं, कंफ्यूज मत हो, ये क्या हो गया मेरे साथ, मेरे साथ क्यों हो गया, मैंने सोचा भी नहीं था। कोई चीज़ हमें रोक ना सके हमें आगे बढ़ने से। कोई भी परिस्थिति या परीक्षा में थोड़े समय के लिए भी मूंझे मूंझ हुई और उसी घड़ी अंतिम घड़ी आ जाए तो अंतमति सो गति क्या होगी। सपोज आप प्रॉब्लम से घिरे हुए हो और आपका हार्ट फेल हो जाए या आपको कोई बहुत बड़ी बीमारी आ जाए और शरीर छोड़ना पड़ जाए, खुदा ना खास्ता परमात्मा पिता ये आपके साथ ना हो, लेकिन हाँ, यह हमारे हाथ में तभी हो सकता है जब हम इस चीज़ का पुरुषार्थ करें कि हमारे जो हर स्थिति हो, हमारी जो हर समय के संकल्प हों, वो बहुत ऊंचे लेवल के हों, ताकि हमारा अगर अगला जन्म भी होने वाला हो शरीर छोड़ करके, वो अच्छे घर में हो। वहाँ पे अगर हम चिंता में शरीर छोड़ेंगे तो हम आत्माएं चिंतामणियों के घर में चले जाएंगे। मतलब वो आत्मा जो हमारे पेरेंट्स होंगे ना अगले जन्म में, वो चिंतामणि होंगे बिल्कुल। हर छोटी छोटी बात में हाय क्या हो गया, अरे कैसे हो गया। तो अगर आप चाहते हो कि आप बहुत खुशहाल, बहुत ही ताकतवर, शक्तिशाली फैमिली में अगर शरीर छोड़ के भी चला जाना पड़ेगा, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है ना। कोविड में किसी की गारंटी थी? आप सोचो ज़रा, किसी की कोई गारंटी थी? आज किसी की कोई गारंटी है? सड़क पर निकले, किसी ने कुछ कर दिया, कुछ हो गया, है ना। तो परमात्मा कहते हैं कि हम हर घड़ी के लिए तैयार रहें और हमारे जो संकल्प हों वो बहुत ऊंचे हों, खुशी वाले हों, ताकि हम खुशहाल परिवार में जाएं अगले जन्म में, और सुखी हों ताकि हम सुखी परिवार में जाएं। अगर हम रोते रहते हैं, कंप्लेन करते रहते हैं, क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं, ये क्या है, ये क्यों है, ऐसे क्यों है, तो हमें वैसी ही फैमिली मिली। और उस समय अगर आपने शरीर छोड़ दिया तो आप ऐसी ही फैमिली में जाके जन्म ले लोगे, जो कि चिंतामणि होंगी, हाय तौबा, हाय हुसैन करने वाली। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए कि अंतमति सो गति हो, क्या होगी उसकी, उस व्यक्ति की। आप सोचिए, अंतमति सो गति मतलब अंत में जो मति थी उसी के अनुसार गति, उसी के अनुसार आपको अगला जन्म मिलेगा। इसलिए सदा एवर रेडी रहो, एवर रेडी। मुझे किसी भी, चाहे दुनिया की कोई सिचुएशन मेरे सामने आ जाए, I am always happy. मैं सदा सुखी हूँ, सदा खुश हूँ। मुझे कोई परिस्थिति, कोई व्यक्ति, कोई किसी की भी कोई कंप्लेन, किसी की भी कोई ब्लेम या किसी का भी कोई बेइज्जती मुझे असर कर ही नहीं सकती है। मैं इतनी शक्तिशाली हूँ, क्योंकि कोई जो आत्मा मुझे गलत बोल रही है या मेरे साथ गलत कर रही है, उसकी हालत गंदी है, उसकी स्थिति बहुत बुरी है, वो अंदर से सुखी नहीं है, दुखी है आत्मा। तो मुझे पता है कि वो मरीज़ है आत्मा, तो मैं उसकी बीमारी क्यों ले लूँ? डॉक्टर के पास मरीज़ आता है तो डॉक्टर ये थोड़ा बोलता है कि हाँ भैया थोड़ा आपकी बीमारी अंदर डाली जरा, आपकी खांसी, आपका बुखार डाली जरा, मैं महसूस करूँ मैं कि आपको फील कैसा हो रहा है। नहीं, उसी तरीके से कोई अगर क्रोधी इंसान है, जो बेइज्जती करने वाला इंसान है, गलत बोलने वाला इंसान है, वो आपके सामने हमेशा मिलता है, आपकी बेइज्जती करके जाता है। आप उसकी बीमारी थोड़ा ले लोगे अपने अंदर, नहीं लोगे ना कि आप भी उसकी बेइज्जती करना शुरू कर दो औरों को। तो आप बीमारी नहीं लोगे, आप डॉक्टर जैसे बन के रहो कि मुझे बीमारी ठीक करनी है, मुझे बीमारी नहीं लेनी। अगर बीमारी ठीक नहीं हो सकती तो नो प्रॉब्लम, मुझे डॉक्टरी नहीं करनी किसी के ऊपर। तो परमात्मा कहते हैं कोई भी समस्या संपूर्ण बनने में विघ्न रूप नहीं बने। संपूर्ण का मतलब क्या हुआ? अगर आपके अंदर संतुष्टता है, प्रेम है, आनंद है, खुशी है, तो आप संपूर्ण हैं। लेकिन आपके अंदर इरिटेशन है, फ्रस्ट्रेशन है, आप हर चीज़ छोटी छोटी बातों में घबरा जाते हैं, तो आप संपूर्ण नहीं हैं, आप कंप्लीट नहीं हैं। कोई भी चीज़ जब खाली होती है, कोई भी जैसे वही इंस्ट्रूमेंट हो गया, लैपटॉप हो गया, इसके अंदर सारे प्रोग्राम ठीक से नहीं तो वो रुक रुक के चलेगा ना, दिक्कत करेगा, आपको इधर जाना पड़ेगा, उधर जाना पड़ेगा, ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, तब जाके आपका काम बनेगा। उसमें कितना समय वेट हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो आप अगर संपूर्ण नहीं हैं, आप कंप्लीट नहीं हैं, आप आत्मा सॉफ्टवेयर जो है, आत्मा सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर की बात नहीं हो रही है, धन दौलत से कोई संपूर्ण नहीं बनता, कपड़ों से कोई संपूर्ण नहीं बनता, आप आत्मा गुणों से संपूर्ण है। आपका सॉफ्टवेयर कैसा है, आपकी सोच कैसी है, सॉफ्टवेयर अगर ठीक है तो आप संपूर्ण हैं।
सॉफ्टवेयर में अगर वायरस है तो आप संपूर्ण नहीं है। और वायरस में ज़्यादातर ईर्ष्या, घृणा, नफरत, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये सारे हैं और बहुत भी हैं। ये तो बड़े बड़े बता रहे हैं, छोटे छोटे भी हैं, इससे बड़े भी हैं, बहुत महीन भी हैं ऐसे जो कि वायरसेस हैं हमारे अंदर। तो सदा ये स्मृति रहे कि मैं दुनिया में सबसे वैल्यूबल विशेष आत्मा हूँ। लेकिन ये कोई अहंकार की बात नहीं है। ये आप तभी बन सकते हैं वैल्यूबल और विशेष जब आप आस्ते आस्ते अपने अंदर गुण धारण करें या आप मेडिटेशन करना शुरू करें, आप अंदर क्वालिटीज़ धारण करें। सिर्फ बैठ करके कुछ नॉलेज ना हो, आपने सुन लिया ये चीज़ और आपने बोला मैं महान आत्मा, मैं विशेष आत्मा हूँ, ओके, थोड़ी देर के लिए असर रहेगा, लेकिन वो लंबे समय तक नहीं रहेगा आपका असर। वो हो मेरा हर संकल्प, अब ये देखिए, मेरा हर संकल्प, बोल और कर्म विशेष हैं। एक सेकंड भी व्यर्थ ना जाए। आपने किसी से इरिटेट हो गए तो ये विशेष बोल नहीं हुए, ना संकल्प हुए विशेष, ना आपके कर्म विशेष हुए। तो सिर्फ आपने कह दी कि मैं विशेष आत्मा हूँ, उससे कोई असर नहीं पड़ता। आप सीखें आकर के ब्रह्मा कुमारी में कि आप विशेष आत्मा क्यों हैं और कैसे बन सकते हैं। ये चीज़ का ज्ञान आप लें और उसके ऊपर आप काम करना शुरू करें, परिवर्तन हो, तब आपको फील हो अंदर से कि हाँ आप विशेष आत्मा जैसे फील कर रहे हैं, सिर्फ बोलने से नहीं। इसी के साथ ओम शांति।